दोस्तों, रोज एक पौधा कार्यक्रम में आज FICUS RELIGIOSA स्कैर्ड फिक नाम से कहते हैं, पीपल का पौधा के बारे में देखेंगे। पीपल का पेड़, पीपल का पेड़ हर जगह दिखता है, बहुत बड़ा पेड़ होता है। पीपल का पेड़, बरगद का पेड़ दोनों अच्छा, बहुत ज़्यादा बड़ा हाइट में आता है। इसका ये पीपल का पेड़ में इसका पत्ती, इसका फल, इसका बीज आप ये देख रहे हैं, इसका पीपल का पेड़ का फल है। ये देख लीजिए, पीपल का पेड़ का फल है, इसका अंदर से बीज रहता है। इसके अलावा इसका छाल सब में मेडिकल प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा रहता है। ये हर जगह मिल जाता है, इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी रहता है। ये आप देख रहे हैं पीपल का पेड़ का छाल है, इसका ये पीपल का पेड़ का ये फल है। इसका फल बहुत छोटा रहता है, ये छोटा सा फल के अंदर से बीज रहता है। ये बीज में बहुत सारा मेडिकल प्रॉपर्टीज़ रहता है। ये पीपल का पेड़ में बहुत सारा मेडिकल प्रॉपर्टीज़ है, उसका एक एक करके देखेंगे। दोस्तों, पीपल का पेड़ में फल का सीज़न कम रहता है, वो फल कभी भी मिलता है। वो फल के साथ उसका अंदर का बीज रहता है, वो दोनों एक साथ लेके उसको सुखा के रख लीजिए, उसका हमेशा काम में आ जाता है। उसका फल के साथ उसका बीज को एक चम्मच तक लेके उसके साथ दूध मिला के पीने से, सुबह शाम दोनों टाइम पीने से जेंट्स को मेल इनफर्टिलिटी ठीक होता है, स्पर्म काउंट्स बढ़ जाता है। दूध नहीं मिल रहा होना सुबह गर्म पानी के साथ भी पी सकते हैं। दोस्तों, पीपल का पेड़, पेड़ का पत्ती, नरम पत्तियों का पाँच एक लेके उसको पानी डाल के उबाल के पीने से ब्लड प्यूरिफाई होता है। इसके अलावा लेडीज़ को इरेगुलर पीरियड्स ठीक होता है। ये पांच नरम पत्ती के साथ पानी डाल के उबाल के उसके साथ थोड़ा सा दूध मिला के थोड़ा सा पाम शुगर मिला के पीने से इरेगुलर पीरियड्स ठीक होता है। पीरियड्स का टाइम होने वाला टायर्डनेस ठीक होता है। इसके अलावा नस सब मजबूत होता है, नर्वस सिस्टम स्ट्रांग होता है। इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन ठीक होता है, कोलोन कैंसर आने से वो रोकता है।
दोस्तों, FICUS RELIGIOSA पीपल का पेड़ का छाल थोड़ा सा लेके उसका साथ थोड़ा सा नारियल का तेल डाल के धीमी आग में बॉयल करके उसका फ़िल्टर करके रख लीजिए। उसी को कोई भी स्किन डिसीज़ेस में खुजली होता है, रैशेस होता है, जलन होता है, उसी में लगाने से वो जल्दी ठीक होता है। इसके अलावा इसी तेल को सर पे लगा के थोड़ी देर के बाद नहाने से डेंड्रफ चला जाता है। दोस्तों, पीपल का पेड़ का छाल पाँच से दस ग्राम तक लेके उसका साथ पानी डाल के उबाल के पीने से ब्लड प्यूरिफाई होता है, ब्लड शुगर लेवल कम होता है, लेडीज़ को इरेगुलर पीरियड्स ठीक होता है। पीपल का पेड़ का छाल को काढ़ा बना के पीने से शरीर के अंदर का फ्री रेडिकल एलिमेंट्स कीटाणु सब बाहर निकल जाता है, स्किन संबंधित सभी डिसीजेस ठीक हो जाता है। दोस्तों, पीपल का पेड़ का पत्ती पाँच से पत्ती नरम पत्ती लेके उसके साथ पानी डाल के थोड़ा सा मीठा डाल के बॉईल करके पीने से शरीर का दर्द ठीक होता है, बुखार ठीक होता है। बुखार के समय में एक दो दिन तक सुबह शाम इसका काढ़ा बना के पीने से बुखार ठीक हो जाता है। दोस्तों, पीपल का पेड़ का बीज, इसका सीड्स को एक चम्मच तक लेके उसका पाउडर करके उसका थोड़ा सा पानी डाल के बॉईल करके उसी के साथ दूध मिला के थोड़ा सा हनी मिला के रात को सोने टाइम पीने से जेंट्स को मेल इनफर्टिलिटी ठीक होता है, स्पर्म काउंट्स बढ़ जाता है। इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन ठीक होता है, टॉयलेट जाने में दिक्कत नहीं आता है। दोस्तों, एक चौथाई चम्मच का पीपल का पेड़ का छाल लेके उसका साथ पानी डाल के उबाल के थोड़ा सा हनी मिला के पीने से थ्रोट इन्फेक्शन ठीक होता है। इसके अलावा लंग इन्फेक्शन ठीक होता है, लार्ज इंटेस्टाइन में एलर्जी होता है वो ठीक हो जाता है।
इसी के अलावा इसी काढ़ा से चोट में लगाने से वो चोट जल्दी ठीक होता है। दोस्तों, पीपल का पेड़ का छाल थोड़ा सा लेके उसका साथ अंजूर, कुलर का नाम से भी कहते हैं, फिकस रेसिमोसा पौधा का छाल थोड़ा सा लेके ये दोनों का पानी में डाल के दो घंटे तक भिगा के रख लीजिए। उसके बाद उसी पानी से थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा अरंडी का तेल मिला के धीमी आग में बॉईल करके इसका फ़िल्टर करके रख लीजिए। इसी को आप हील क्रैक में, एथलेटिक फूड्स में, इसके अलावा पानी में ज़्यादा देर तक खड़े रहने में इन्फेक्शन होता है, उसमें लगाने से बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। दोस्तों, लेडीज़ लोगों का वाइट डिस्चार्ज बहुत लंबा समय तक ठीक नहीं होता है। उस समय रोज़ एक चौथाई चम्मच का पीपल का पेड़ का छाल लेके पानी डाल के उबाल के अड़तालीस दिन तक पीने से ठीक हो जाता है। दोस्तों, पीपल का पेड़ का पत्तियों को पीस के कोई भी चोट में लगाने से, पुराना चोट में लगाने से बहुत जल्दी ठीक होता है। दोस्तों, पीपल का पेड़ का पत्ती, नरम पत्ती, पाँच एक पत्ती लेके उसका साथ अबा मार्क अचरांदस अस्परा का नाम का पौधा, इसके पहले अपन वीडियो में देखा था, उसका जड़ दो एक ग्राम तक लेके उसका साथ चाइना बेरी, महानीम कहते हैं, गोरा नीम कहते हैं, उसी का पत्ती थोड़ा बहुत डाल के अशोका पेड़ का छाल दो एक ग्राम डाल के थोड़ा सा शक्कर डाल के पानी डाल के उबाल के पीने से लेडीज़ को इरेगुलर पीरियड्स ठीक होता है, PCOD प्रॉब्लम ठीक होता है। इसके अलावा यूट्रसस में फाइब्रॉइड्स ठीक होता है। इसके अलावा यूट्रस संबंधित सभी बीमारी से ठीक होता है, इरेगुलर पीरियड्स ठीक होता है, पीरियड्स के टाइम्स में होने वाला पेट दर्द ठीक होता है, मेनोफेस के टाइम में लेडीज़ को पीरियड्स रेगुलर नहीं होता है, वो ठीक होता है। दोस्तों, पीपल का पेड़ का पत्तियों का 510 पत्ती लेके उसके साथ थोड़ा सा पानी डाल के, थोड़ा सा काली मिर्च डाल के बॉईल करके पीने से लेडीज़ को फीमेल इनफर्टिलिटी ठीक होता है। इसके अलावा पित्त का मात्रा बराबर होता है। लेडीज़ को वाइट डिस्चार्ज ठीक होता है। ईस्ट इन्फेक्शन ठीक होता है। इसके अलावा पीपल का पेड़ का पत्तियों का तोड़ेंगे ना, उसका एक दूध जैसा निकलता है। उसी को हील क्रैक में लगाने से वो हील क्रैक बहुत जल्दी ठीक होता है। दोस्तों, पीपल का पौधा का पत्ती, नरम पत्ती पाँच एक लेके पानी डाल के उबाल के पीने से हार्ट में ब्लैकेजेस होता है, वो ठीक हो जाता है। उसके अलावा लीवर मज़बूत होता है, आस्थमा ठीक होता है। लेडीज़ जेंट्स दोनों का STD problem, sexually transmitted disease सही हो जाता है। दोस्तों, पीपल का पेड़ का छाल दो ग्राम ले लीजिए, उसका साथ बरगद का पेड़, बनियन ट्री का पेड़ का छाल दो ग्राम ले लीजिए, पारस पीपल का पेड़ का छाल दो ग्राम ले लीजिए। पारस पीपल के बारे में इसके पहले वीडियो अपन डाला है। इसके अलावा फिकस रेसिमोसा अंजीर पौधा का छाल दो ग्राम ले लीजिए। इसके अलावा पाकर पिकस वायरन नाम का पौधा का छाल दो ग्राम ले लीजिए। ऐसे पाँचों टीड पेड़ का छाल दो दो ग्राम लेके पानी डाल के उबाल के सुबह शाम पीने से डायबिटिक गैंग्रीन ठीक होता है। डायबिटीज़ के कारण होने वाला चोट जल्दी ठीक नहीं होता है, घाव बन जाता है। उसी को वही इसी का काढ़ा बना के पीने से बहुत जल्दी ठीक होता है, नस सब मज़बूत होता है। दोस्तों, पीपल का पेड़ का बीज, इसका सीड्स को पाँच ग्राम तक लेके पानी डाल के उबाल के पीने से कॉन्स्टिपेशन ठीक होता है, टॉयलेट जाने में दिक्कत नहीं होता है, नस मज़बूत होता है, नर्वस सिस्टम स्ट्रांग होता है। लूज मोशन डायरिया के लिए ये सबसे अच्छा दवाई होता है। इसके अलावा कलोन कैंसर नहीं आता है इसका पीने से। लेडीज़ जेंट्स दोनों का इनफर्टिलिटी ठीक होता है, जेंट्स को स्पर्म काउंट्स बढ़ जाता है।
दोस्तों, पीपल का पेड़ का छाल एक चौथाई चम्मच तक लेके पानी डाल के उबाल के रेगुलर पीने से ब्लड शुगर लेवल कम होता है। दोस्तों, FICUS RELIGIOSA पीपल का पेड़, पीपल का पेड़ का पत्ती, नरम पत्ती पाँच एक पत्ती लेके उसका साथ अनार का फल दो एक चम्मच तक लेके उसका साथ अनार का पेड़ का छाल दो एक ग्राम तक लेके उसका साथ थोड़ा सा अनार का छिलका डाल के पानी डाल के उबाल के पीने से लेडीज़ को फीमेल इनफर्टिलिटी ठीक होता है, बच्चे होने का होने का चांसेस ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके अलावा लेडीज़ को वाइट डिस्चार्ज ठीक होता है, लेडीज़ को इरेगुलर पीरियड्स ठीक होता है। इसके अलावा यूट्रस में फाइब्रॉइड्स, PCOD प्रॉब्लम ठीक होता है, अल्सर ठीक होता है, मुँह का छाला ठीक होता है, लार्ज इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन होता है वो ठीक हो जाता है। दोस्तों, पीपल का पेड़ का छाल थोड़ा सा लेके उसके साथ पाम शुगर मिला के पानी डाल के उबाल के दिन में एक दो बार पीने से थ्रोट इन्फेक्शन ठीक होता है, गले ख़राब होता है वो ठीक हो जाता है। इसके अलावा लंग इन्फेक्शन ठीक होता है, सांस लेने में दिक्कत होता है वो ठीक हो जाता है। स्किन संबंधित सभी बीमारी ठीक होता है। स्किन संबंधित बीमारी किसी को भी होगा वो रेगुलर पीने से स्किन संबंधित सभी प्रॉब्लम ठीक हो जाता है। दोस्तों, पीपल का पेड़ का छाल थोड़ा सा लेके पानी डाल के उबाल के उसी पानी से कुल्ले करने से मुंह का छाला ठीक होता है, दाढ़ में सूजन आता है वो सही हो जाता है, दांत मजबूत होता है, दाढ़ में खून निकलता है वो सही हो जाता है। इसी पानी से लेडीज़ प्राइवेट ऑर्गन्स में होने वाला इन्फेक्शन को इसी पानी से धोने से बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। दोस्तों, बहुत लोग ज़्यादा दिन तक बीमार रहते हैं, उस समय बहुत दिन तक बेड में रहने के कारण स्किन में इन्फेक्शन हो जाता है, वो जल्दी ठीक नहीं होता है। उस समय पीपल का पेड़ का पत्तियों का, नरम पत्तियों का पीस के उसके साथ थोड़ा सा हल्दी मिला के उसी इन्फेक्शन में रेगुलर लगाने से बहुत जल्दी ठीक हो जाता है।